अंधेरों को मिटाएगा उजाला बनके छाएगा ये खित्ता इनकलाबी है नई दुनिया बसाएगा अंधेरों को मिटाएगा उजाला बनके छाएगा ये खित्ता इनकलाबी है नई दुनिया बसाएगा निदा कायद की है मिरा इनाम पाकिस्तान पाकिस्तान मेरा पैगाम पाकिस्तान पाकिस्तान मुहबब अमन है मुहबब अमन है ओलन का पैगाम पाकिस्तान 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 थाड़ी होटी क्लाबिंगे असलाम अलेक। भूल्ये पीच्र, दिलाथ साहब, प्रंसिबल साथ, मीडम अниसे और आप शागिर्दों का बहुत शुक्रिया उश्तान पाएग क्यां यविस प्सप्रावाबिया हमें उसके लिए फिर से सबका शुक्रिया और अगर मैं असा फटावाता हम रोज रोज आपके आयाट करेंगे जिस प्रोपेशन का आप लोग ने इंतिखाव किया है तो ये एक बहुत ही अजीम प्रोपेशन है और कहते हैं किसे ने एक इनसान की जान बचाई वोया उसके इनसानियत की जान बचाई तो आप उस जजबे से इस प्रोपेशन को वो करें फालो करें पैसों की लिए नहीं कि हम करें कि हम जनल सिंग करके बाहर निकलेंगें फील्ड में दून में अच्छी जाब मिल जाएगी आप इस चीज़ को बिल्कुर फोकस नहीं करें पैसा जो है वो आप मस्कुल तो हु आप आगे जाएंगे और ये वोट सर्मनी आपका जो नदर सापने बड़ी मेहनत किये उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया उनके शुक्रिया इस सिदारे में जो मेहनत अमनी की थी रमजान का माहिना था और शेहर की जो गर्मी थी वो 46-47 डिग्री सिंटिग्रेट वागती उसमेमें इसारी चीजा आरेज़् करतें दी हो तो उसमें नजर साथी ने बड़ी मेहनत कीती घृती तर की और यहां पे जागे तके डििहांतां तो एस मेहनत का नतीय था को की आगे जान को ऑगा में स्युक्रिश कुणति आगें गर्बने अब हम उजी नित्री मेहनत ना करते शायदा ऐसा कुछ नहीं होता आप इस शुबे में आए हैं तो पोट सल्मिनी के श्यों में जो मेडल ने आपको वेडियो दिखाई उस वेडियो में अपनोगों ने क्या देख किया उस वेडियो में से उसमें उन्हें करा कि वो प्रोरेंस नाइटिंगेल इस शुबे में आई है और उन्हें यहां पे आके वाल्ट किया फिल्ड में पिर वो इतना आगे गई कि वो चीफ नर्सिंग सुपरेंट जो इस फिल्ड में जिसकी प्रोमोशन होती है तो वो 18,90,20 ग्रेट कर जाते है जैसे सर ने के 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 का दिकर किया तो आप भी महनत करें आप भी उनको कालो करके आगे जाए आप सिर्फ हमेंगे जरुए नर्सिंग करके उसके वास पेशलाइजेशन करें फ्रोस वाणि बीएसल करें इसके ऊफ्लाइप करें तो वागे जा अगर वाइजिड करें लग और इन्शालला इसमें हम आपका साथ देते रहेंगे, हम आपको गाइड करते रहेंगे बाकी जब आप फील्ड में जाएंगे तो वो तो प्रिंसिपल साथ आपको गाइड कर लेंगे लेकिन वहाँ आपने सिर्फ अपने पेशन्ट के साथ काम रखना है और फजूल की चीज़ों में वहाँ जब इन्वाल नहीं होना है सिर्फ अपने काम पे तोज़्ज़ देना और अपने जो वर्क है उस पर काम करना है ठीक है सब कर बहुत सुभी